हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस नई सीरीज में। 2022 के अंदर हमने जुलाई से लेके दिसंबर तक हमने 200 प्लस वीडियोस डाले React Native के अंदर। तो अगर आप React Native सीखना चाहते हो तो आप वो सारे वीडियोस को चेकआउट कर सकते हो जिसमें हमने मोस्टली चीज़ें कवर करी। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो रह गई हैं अभी तक, बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स भी किया उनको डालने का, बट एनी how मैं उन्हें सूट नहीं कर पाया और वो रह गई, ठीक है। बट इस 2023 में हम स्टार्ट कर रहे हैं flutter की सीरीज। React Native की सीरीज भी पैरेलली चलेगी, बट flutter पे ज़्यादा फोकस रहेगा एक दो महीने, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर हम बेसिकली flutter को समझेंगे समझेंगे मतलब flutter क्या है, flutter के अंदर कौन सी टेक्नोलॉजी यूज होती है, flutter का सेटअप कैसे करते हैं, है ना, flutter का फ़ायदा क्या है, flutter का, ये सारी चीज़ें हम समझने वाले हैं इसके अंदर। और थोड़ा सा सेटअप भी समझेंगे, बेसिक सेटअप, ठीक है, कि flutter का सेटअप कैसे कर सकते हैं अपनी machine पे, अपने सिस्टम पे हम flutter को रन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं Beginners, ठीक है। तो ये सीरीज Beginners के लिए है जिसमें हम स्टार्टिंग से समझेंगे कि सेटअप क्या है, उसके बाद हम थोड़े से उसके विजिट्स वगैरह समझेंगे कैसे क्या हम विजिट्स का यूज़ कर सकते हैं, फिर हम धीरे धीरे कंपोनेंट या फिर बोल सकते हैं एक एक स्क्रीन बाई चीज़ें टॉपिक वाइज लेने बनाने लग जाएंगे और उनसे हम इम्प्लीमेंट करके डायरेक्टली प्रैक्टिकली समझेंगे सारी चीज़ों को, ठीक है। तो यहाँ पे पहली स्लाइड flutter for beginners, उसके बाद यहाँ पे एक्चुअल में what is flutter, ठीक है, flutter है क्या। तो अगर हम डेफिनेशन की समझें तो Flutter is an open source framework by Google. Flutter को गूगल ने बनाया है, ठीक है, जो अराउंड 2016 या 17 के समथिंग आई है, मेरे को एग्जैक्ट डेट नहीं पता, पर 2017 में 5 से 6 साल इसको लाइक हो गया, काफ़ी टाइम हो गया इसको आराम से, ठीक है। और काफ़ी जल्दी ये ग्रो भी हुई है, काफ़ी सारे ऐप्स flutter के अंदर बनाए हैं और ये गूगल से बैक है, मतलब गूगल ने इसे बनाया है, तो इस वजह से और ट्रेंडिंग पे है, ठीक है। एक्चुअल में तो इसकी जो, जो डेफिनेशन है, Flutter is an open source framework by Google for building beautiful natively compiled multi platform applications from a single code base. इसका मतलब क्या है कि हम एक सिंगल कोड लिखेंगे, एक जगह हम कोड लिखेंगे और उस कोड से मल्टी प्लेटफॉर्म लाइक हम मोबाइल के एप्लीकेशंस बना सकते हैं, मोबाइल एप्लीकेशन, हम डेस्कटॉप के एप्लीकेशंस बना सकते हैं, हम वेब एप्लीकेशंस बना सकते हैं, हम एम्बेडेड सिस्टम के लिए बना सकते हैं, ठीक है, एप्लीकेशंस। अब मोबाइल एप्लीकेशंस हम एंड्रॉयड, आईओएस के बना सकते हैं, वेब एप्लीकेशन जैसे वेबसाइट होगी, डेस्कटॉप में हम जैसे विंडोज़ के लिए है ना, और मैक के लिए, और ये इस सारी चीज़ों के लिए बना सकते हैं, ठीक है। और एम्बेडेड का मतलब जैसे हमारा एटीएम मशीन्स वगैरह इस तरीके के एम्बेडेड सिस्टम जिनके अंदर हम ओएस वगैरह डाल देते हैं पर कोई ज़्यादा खास यूआई नहीं होती, एम्बेडेड सिस्टम होता है जो हमारे सॉकेट्स उस पर चलता है, जीरो वन वाला जो सिस्टम होता है पूरा, क्या बोलते हैं उसे।
सेगमेंट्स पे चलता है, ठीक है। तो एम्बेडेड सिस्टम को आपको एक्चुअली बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बट एम्बेडेड सिस्टम जैसे हमारी जो हमारी स्मार्ट वॉचेज आ गई हैं, ठीक है, एटीएम सिस्टम हो गया और हमारी स्मार्ट इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स आने लग गए हैं, तो ये सारे एम्बेडेड जिनके अंदर चिप लगती हैं, जैसे गाड़ी के अंदर हमारा जीपीएस का सिस्टम हो गया, ठीक है, आ, गाड़ी के अंदर जो हमारा सामने बोर्ड लगा होता है, डिस्प्ले होती है, तो वहाँ पे ये एम्बेडेड सिस्टम का यूज होता है, ठीक है। अब ये तो हमें समझ में आ गया flutter है क्या। अब flutter के अंदर हम क्या बना सकते हैं, तो यहाँ पे देखो flutter का what we can build with Flutter, तो यहाँ पे हम मोबाइल एप्लीकेशंस बना सकते हैं, डेस्कटॉप, वेब और एम्बेडेड एप्लीकेशंस हम बना सकते हैं flutter के साथ, ठीक है। उसके बाद व्हाट टेक्नोलॉजी इट यूजेस, तो flutter क्या यूज़ करता है, flutter डार्ट यूज़ करता है। डार्ट लैंग्वेज क्या है कि सिमिलर जावा के तरह ही है, डार्ट बिल्कुल क्लास बेस है जिसके अंदर हम क्लासेस यूज़ करते हैं, कंपोनेंट हो गए, उसके ऑब्जेक्ट्स हो गए, लिस्ट वगैरह, कलेक्शंस, ये सारी चीज़ें हैं ना, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, ठीक है। तो सेम जिसने जावा पढ़ी है उसके लिए डार्ट सीखना बिल्कुल ईजी है, ठीक है। बस आप थोड़ा सा फोकस करेंगे, दो चार दिन आपको डार्ट समझ में आ जाएगी। तो इस सीरीज के अंदर हम डार्ट तो नहीं सीखने वाले हैं क्योंकि हम flutter पे फोकस करेंगे, उसके लिए आपको डार्ट पहले थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो डार्ट को यूज करता है और जो क्लास बेस्ड सारी चीजें होती हैं, ठीक है। उसके बाद डार्ट क्या है, तो डार्ट एक क्लाइंट ऑप्टिमाइज लैंग्वेज है for developing app. It's like a Java, it works with class like Java, ठीक है। तो ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया कि जावा की तरह होती है, क्लासेस होती हैं, इसके अंदर कंस्ट्रक्टर होते हैं और इसके अंदर पैकेजेस को इंपोर्ट करते हैं। इसके अंदर वॉइड मेन नाम का फंक्शन जो होता है वो हमेशा होना ही चाहिए, तभी वो पर्टिकुलर क्लास या फाइल रन होती है, उसके अंदर जो भी कोड है ना। तो यहाँ पे देखें, हम इस चीज़ को देखेंगे कि ठीक है। अब उसके बाद सेटअप कैसे करते हैं, flutter का सेटअप कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पे देखो सेटअप के स्टेप्स मैंने दिखाए, download Flutter S D K, setup path, और फिर उसके बाद एंड्रॉयड का सेटअप करो, जिसमें एंड्रॉयड स्टूडियो में डाउनलोड करना रहता है, एक्स कोड का सेटअप कर सकते हैं हमें, और VS Code का सेटअप करेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ का हम सेटअप के लिए हम चलते हैं कहाँ पे, हम चलते हैं flutter की साइट पे। जैसे आप जाओगे आपको गूगल पे सर्च करना है flutter, इस तरीके से आप सर्च करोगे तो यहाँ पे flutter डॉट डेव करके आपको मिल जाएगी एक वेबसाइट, इस पे ओपन करना है। तो ये है हमारी flutter की ऑफिशियल वेबसाइट, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इनका प्रेजेंटेशन काफ़ी अच्छा है, इन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है, इन्होंने लिखा हुआ है Flutter transforms the app development process, build, test and deploy beautiful mobile, web, desktop and embedded apps.
from a single code base, मतलब एक कोड से आप मल्टीपल प्लेटफॉर्म के ऐप्स बना सकते हो, ठीक है। हम यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करते हैं। ये है हमारा गाइड या फिर बोल सकते हैं इंस्टॉल सेटअप करने का लिए हमारा जो डॉक्यूमेंट होता है वो हमें flutter ने इस तरीके से दे रखा है, ठीक है। सेटअप करने के लिए सबसे पहले इन्होंने पूछा है कि select operating system on which you are installing Flutter. तो आपके पास करेंटली जो भी सिस्टम है, आप अगर विंडोज़ यूज़ कर रहे हो तो विंडोज़ सेलेक्ट करना है आपको, आप मैक ओएस मतलब मैकबुक वगैरह यूज़ कर रहे हो तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। आप अगर लिनक्स यूज़ कर रहे हो, लिनक्स जैसे उबंटू वगैरह हो गया तो आप यहाँ से कर सकते हो। आप क्रोम ओएस यूज़ कर रहे हो है ना, तो यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल आ, मैं मेरे पास तो मैक ओएस है, फिर भी मैं आपको विंडोज़ का एक बार ओवरव्यू दे दे रहा हूँ कैसे करना है। तो हम विंडोज़ को सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने सबसे पहले सिस्टम रिक्वायरमेंट बताई है कि जो आप लैपटॉप या सिस्टम यूज़ कर रहे हो उसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट उसके अंदर होनी चाहिए। जैसे कि मान लो ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा होना चाहिए, विंडोज़ टेन और लेटर, ठीक है, उसके आ, उसके अंदर ये चलेगा। उसके बाद डिस्क स्पेस इतना होना चाहिए, टूल्स में क्या क्या चीज़ें चलेंगी, ये सारी चीज़ उन्होंने लिखा हुआ है। आपको क्या करना है, आप simply get the Flutter S D K, main चीज़ इसकी एस डी के ही है, तो यहाँ से आप क्लिक करोगे तो ये डाउनलोड होने लग जाएगा और यहाँ से आप डाउनलोड कर लोगे इसको, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद इस फाइल को, जो भी आपकी जिप फाइल डाउनलोड होगी, इसको करना है आपको अनजिप, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ देखो कमांड भी दिया हुआ है कि इन्होंने यहाँ बोला भी है कि देखो जैसे आप डाउनलोड करोगे फॉर रिलीज चैनल्स ओल्डर, ये सब रिलीज वर्जन के लिए, बट जैसे ही डाउनलोड हो जाए उसके बाद आपको क्या करना है, एक्सट्रैक्ट करना है जिप फाइल को and place the content Flutter in the desired installation location. मतलब जब भी आप इसको जिप फाइल को आ, क्या करोगे, अनजिप करोगे, तो आपको एक flutter नाम का फोल्डर मिलेगा। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स के अंदर एक flutter नाम का फोल्डर ये दिख रहा है, ये फोल्डर आपको अनजिप करने के बाद मिलेगा, ठीक है। इस फोल्डर के अंदर आपका सारा flutter का सेटअप वाली सारी फाइल्स रहती हैं, तो ठीक है। यहाँ पे एक बिन फोल्डर भी है, तो ये बिन फोल्डर हमारे लिए मेन है। क्यों? क्योंकि जब भी इन्होंने बोला यहाँ पे देखो कि जब आप ऐसे कर लोगे flutter फोल्डर को आप कहीं भी अपनी लोकेशन पे सेट कर लोगे, उसके बाद क्या करना है ना आपको, आप अपडेट योर पाथ, क्योंकि सारा खेल जो है वो क्या है, पाथ का ही है, एनवायरनमेंट सेटअप का है। अगर आप flutter को रन करना चाहते हो अपने सिस्टम के अंदर, चाहे आप मैक ओएस यूज कर रहे हो या फिर आप विंडोज कुछ भी यूज कर रहे हो, आपको उसका जो बिन फोल्डर का पाथ है, जो मैंने आपको दिखाया है ये वाला बिन फोल्डर, इसका जो भी पाथ है उस पाथ को आपको एनवायरनमेंट वेरिएबल में या एनवायरनमेंट में सेट करना पड़ेगा। तो अगर आप विंडोज यूज कर रहे हो तो आपको यूजर वेरिएबल्स करके इन्होंने देखो बताया कि from the start search the environment E N V, मतलब एडिट एनवायरनमेंट वेरिएबल्स। विंडोज आप चला रहे हो तो आपको पता होगा एनवायरनमेंट वेरिएबल क्या होते हैं। वहां जाके आपको ये पाथ सेट करना है, flutter स्लैश बिन, मतलब बिन फोल्डर तक का आपको पाथ उठाना है और वो वहां जाके आपको सेट कर देना है। इस तरीके से देखो यहाँ पे इन्होंने दिए, देखो अगर आप ऐसे डालोगे ना वेयर flutter डाल तो आपको पाथ मिल जाएंगे। तो ये पाथ जो है ना आपको सेट करने हैं। यहाँ पे देखो आ, आ, अगर आप वो यूज़ कर रहे हो ना तो ये वाला इस तरीके से यूज़ करोगे, अपडेट पाथ में इन्होंने ये बताया हुआ है, ठीक है। तो you have to close and reopen the existing console वगैरह, मतलब पाथ सेट करने के बाद इन्होंने बताया सिस्टम को कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, flutter जब आप कमांड खोलोगे, अपनी सीएमडी खोलोगे, आप विंडोज़ चला रहे हो ना, तो वहाँ पे जब सीएमडी खोलोगे आप तो वहाँ पे कुछ ऐसे जाओगे, मैं आपको नया कमांड लाइन ओपन करके दिखाता हूँ। आप विंडोज़ पे जाओगे और वहाँ पे अगर आप flutter ऐसे डालोगे, ठीक है, तो जब आपका सेटअप नहीं होगा तब आपको कुछ आपके में यहाँ मिलेगा कि कमांड नॉट फाउंड, flutter जो आप कमांड यूज कर रहे हो नॉट फाउंड, क्योंकि आपका सेटअप नहीं हो रखा। बट आपका जब सेटअप हो जाएगा, ठीक है, आप पाथ वगैरह सेट कर लोगे, जैसे मेरा अभी अभी पाथ सेट है बट मैंने उसे रीसेट नहीं किया, तो रीसेट करते हैं हम ऐसे आईओएस में। तो जैसे ही मैं यहाँ पे रीसेट करता हूँ, अब मैं जब flutter डालूंगा तो मुझे कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जिसमें flutter की सारी डिटेल्स हमें मिल जाएंगी। देखो कौन कौन सी कमांड है, क्या क्या कर सकते हैं हम, कहाँ से क्या, सारी डिटेल इस तरीके से अगर आपको मिल जाता है तो समझ लो आपका flutter का सेटअप आपके सिस्टम पे हो गया है। तो फिर उसके बाद आपको क्या करना है, आपका एंड्रॉइड स्टूडियो, क्योंकि आप विंडोज़ चला रहे हो तो आपको एंड्रॉइड ही चला सकते हो, तो आपको एंड्रॉइड स्टूडियो वगैरह डाउनलोड करना है। यहाँ पे देखो उन्होंने एंड्रॉइड सेटअप दे रखा है जिसमें इंस्टॉल एंड्रॉइड स्टूडियो वगैरह दे रखा है, ठीक है। फिर उसके बाद सेटअप योर डिवाइस, एमुलेटर वगैरह आपको सेट करना पड़ेगा और उसके पाथ वगैरह आपको सेट करने पड़ेंगे। तो वो यहाँ पे पूरी यहाँ पे डिटेल उन्होंने दे रखी है, ठीक है। अब बात करते हैं आईओएस की, तो आईओएस में ओपन करेंगे भाई। आईओएस में क्या करें, देखो यहाँ तक तो सेम है, आपकी रिक्वायरमेंट इन्होंने बोला ये चीज़ होनी चाहिए, ठीक है भाई। इन्होंने बोला है कि रिकमेंडेड ये है कि आपको एक्सकोड करना पड़ेगा क्योंकि आपको आईओएस रन करना है, तो ठीक है भाई एक्सकोड करना पड़ेगा। यहाँ पे जाके आप अपना flutter का जिप फाइल डाउनलोड कर सकते हो अपने मैकबुक के हिसाब से। आपके पास अगर इंटेल है, है ना, तो आप इंटेल वाला करो। अगर आपने नया अभी लिया है, एम वन है आपके पास, तो एम वन वाला एप्पल सिलिकॉन वाला, तो आप ये वाली फाइल डाउनलोड करो। जैसे आप क्लिक करोगे फाइल डाउनलोड होने लगेगी तरीके से, ठीक है। जैसे ही डाउनलोड हो जाएगी सेम चीज़ करना है आपको, उसको फाइल को अनजिप करना है। अनजिप के बाद जैसे मैंने अपने एम मैकबुक के अंदर दिखाया है कि मैंने डॉक्यूमेंट्स के अंदर अपने जो भी अनजिप करके मुझे फोल्डर मिला flutter का, वो मैंने यहाँ डाल रखा है, ठीक है, यहाँ डाल रखा है। तो मैं flutter के अंदर का बिन वाला पाथ जो है वो लेंगे और जो हमारा यहाँ पे मैकबुक आप चला रहे हो तो आपको पता होगा बेस प्रोफाइल क्या होती है। बेस प्रोफाइल के अंदर हम सारे पाथ डालते हैं जो भी हमारे एनवायरनमेंट वाले पाथ होते हैं, जैसे हम एंड्रॉइड स्टूडियो यूज कर रहे हैं उसका पाथ और अदर अदर चीज़ों के। तो यहाँ पे मैं आपको एक बार ओपन करके दिखा देता हूँ वो फाइल, ठीक है। तो यहाँ पे हम ओपन करेंगे तो यहाँ पे जो हमारी बेस प्रोफाइल होती है वो इस तरीके से आपको मिल जाएगा, जहाँ पे हमने सारे पाथ सेट कर रखे हैं। तो यहाँ पे देखो हमने एंड्रॉइड स्टूडियो का, एस डी के का कर रखा है, एमुलेटर का कर रखा है, प्लेटफॉर्म टूल्स का कर रखा है, ठीक है, होम ब्रू का कर रखा है, होम ब्रू आपको पता नहीं होगा, ठीक है।
flutter का भी कर रखा है, देखो flutter कर रखा है। अब ये flutter इन्होंने दिया है ना पाथ, flutter का बिन वाला पाथ आपको एक्सपोर्ट इस तरीके से डालना है, तो मैंने देखो सेम तरीके से यहाँ पे डाला हुआ है। बस मेरा ये जो पाथ है ये मेरे सिस्टम के हिसाब से है, बट flutter बिन तक डाला हुआ है, ठीक है भाई। तो इस तरीके से हमें flutter का सेटअप करना है। जैसे ही ये आप पाथ वगैरह डाल दोगे, आपकी ये flutter वाली कमांड आप डालोगे, तब आपको इस तरीके से आ, सारी कमांड्स वगैरह लिख के सारी डिटेल आने लग जाएंगी, तो समझो flutter आपका सेटअप हो गया, ठीक है। अब जब आपका flutter सेटअप हो गया तो flutter से आपको आ, सेट होने के बाद आपको क्या करना है भाई, एप्लीकेशन रन करना है। तो रन करने से पहले आपको एप्लीकेशन को क्रिएट भी करना पड़ेगा। और क्रिएट कैसे करेंगे, आपको कमांड यूज़ करनी पड़ेगी। जैसे हम अपने पाथ पे जाते हैं, अपनी लोकेशन पे जाते हैं, कहाँ पे क्रिएट करना, मुझे मान लो डेस्कटॉप पे डेस्कटॉप पे जाना है और वहाँ पे जाके एक प्रोजेक्ट बनाना। प्रोजेक्ट कैसे बनाएंगे हम, कमांड यूज़ करनी है हमें flutter, ठीक है, flutter क्रिएट डेमो flutter, भाई ऐसे करके जो मैंने प्रोजेक्ट का नाम डाल दिया, इसे क्लिक करके हम एंटर करेंगे। तो अगर हमारा flutter का सेटअप सही हो रखा है तो इस तरीके से क्रिएटिंग flutter प्रोजेक्ट और ये करके कुछ ही सेकंड्स के अंदर flutter का प्रोजेक्ट रन हो जाए, वो हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा। और इस तरीके से आपको एक मैसेज मिल जाएगा, your application code is in this file folder, और इस फाइल के अंदर मेन कोड है, ठीक है। अब बात करते हैं कि यार ये चीज़ करने के बाद हमें प्रोजेक्ट रन तो करना पड़ेगा, और रन करने के लिए मैं एंड्रॉयड और अगर हम मैकबुक पे कर रहे हैं तो एंड्रॉयड स्टूडियो हमें डाउनलोड करना पड़ेगा। एंड्रॉयड स्टूडियो कैसे डाउनलोड करेंगे, हम जाएंगे एंड्रॉयड स्टूडियो, ऐसे आपको गूगल पे जाना है और एंड्रॉयड स्टूडियो सर्च करना है। एंड्रॉयड स्टूडियो सर्च करोगे तो आपको पहली ही यहाँ पे मेन साइट मिल जाएगी, डाउनलोड एंड्रॉयड स्टूडियो। जैसे ही आप जाओगे इस साइट पे भाई सीधा सा ऑप्शन देगा, ज़्यादा खिचपिच नहीं है कुछ भी, डाउनलोड एंड्रॉयड स्टूडियो, आप किस पे क्लिक करोगे ये भैया डॉक्यूमेंट पढ़ने को बोलेगा, आपको एक्सेप्ट करो। एक्सेप्ट करने के बाद आपसे पूछेगा, अगर आप विंडोज़ चला रहे हो तो ये दो ऑप्शन पूछेगा ही नहीं, सीधा एक बटन आएगा डाउनलोड कर लो, ठीक है। अगर आप मैकबुक चला रहे हो तो उसमें चिप के बारे में पूछेगा कौन सा आप प्रोसेसर यूज़ करें, इंटेल चिप या फिर मैकबुक एप्पल वगैरह से क्लिक करोगे तो ये क्या होने लग जाएगा डाउनलोड। तो देखो डाउनलोड हो रहा है, तो मैं अभी कैंसिल कर दूंगा क्योंकि मेरा ऑलरेडी डाउनलोड है। जैसे ही आप डाउनलोड होगा आपको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना आता है, ये नेक्स्ट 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 हो गया इंस्टॉल, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे इन्होंने देखो, यहाँ देखो इन्होंने एंड्रॉयड का सेटअप बताया होगा, अपडेट पाथ वगैरह तो मैंने बता ही दिया कैसे करना है। यहाँ देखो पहले इन्होंने आईओएस का सेटअप, प्लेटफॉर्म सेटअप में आईओएस का सेटअप बताया है जिसमें इंस्टॉल एक्स कोड वगैरह बताया है। उसके बाद देखो इन्होंने यहाँ पे एंड्रॉयड का सेटअप भी नीचे दिया है। एंड्रॉयड सेटअप आपको इंस्टॉल करना है Android studio, Android studio download कर लो। उसके बाद देखो start Android, go through the Android setup wizard, पूरा सेटअप होने के बाद, ठीक है, command line Android S D के कमांड लाइन टूल्स वगैरह ये सारे आपको इंस्टॉल करने हैं उसी टाइम में। उसके बाद flutter डॉक्टर करके आपको क्या चलाना है, कमांड चलानी है कहीं पे भी रूट पे, ठीक है। मान लो हमने यहाँ पे गए और मैंने flutter डॉक्टर चलाया, ये ये कमांड क्या करती है, ये कमांड बता देती है कि हमारे जो flutter का सेटअप हो रखा है वो ठीक हो रखा है या नहीं, या कुछ गड़बड़ है। तो यहाँ पे देखो चीज़ें बता देता है कि क्या क्या चीज़ें मिसिंग है। जैसे मेरी कुछ चीज़ें मिसिंग है बट मेरा काम चल जाता है क्योंकि मैं कमांड लाइन से कर लेता हूँ चीज़ें। यहाँ पे देखो एंड्रॉयड का ये बता रहा है, बहुत सारी चीज़ें, एस डी के मैनेजर वगैरह वगैरह, बट मेरा काम चल जाता है तो मैंने ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है मुझे इससे, ठीक है। Cocoa pod installed but not working, क्योंकि यहाँ पे मेरा पाथ सेट नहीं है, क्योंकि मैं एक सोर्स फाइल मुझे करना पड़ता है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, आप ऐसे करोगे तो आपके में जो जो इंस्टॉल नहीं है वो उसे आपको इंस्टॉल करना है, ठीक है। एंड्रॉयड का सेटअप कैसे करेंगे, एंड्रॉयड का एमुलेटर में कुछ नहीं है भाई, जस्ट इंग्लिश है, जस्ट आप जाओगे जैसे इन्होंने बताया launch Android studio, Android studio launch करोगे, ठीक है। तो मैं अगर मान लो आपने एंड्रॉयड स्टूडियो install कर लिया, इंस्टॉल कर लिया और आप एंड्रॉयड स्टूडियो जैसे इंस्टॉल करने के बाद आपको सेटअप होगा इस तरीके से एंड्रॉयड स्टूडियो आप ओपन करोगे। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा, जहाँ पे प्रोजेक्ट्स नहीं होंगे, ये प्रोजेक्ट मेरे पहले बने पड़े हैं, अगर ये नहीं होंगे तो कुछ इससे देखने को मिलेगा, ठीक है। आप यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करो, यहाँ पे आपको देखो वर्चुअल डिवाइस मैनेजर मिलेगा, ठीक है। इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ देखो कोई भी डिवाइस नहीं होगी, तो ये वो बिल्कुल खाली पड़ा होगा, तो यहाँ पे नो डिवाइस फाउंड होगा। यहाँ पे क्रिएट डिवाइस, क्रिएट डिवाइस ये कौन सी डिवाइस है जिस पे आप एंड्रॉयड का प्रोजेक्ट रन करोगे, ये एमुलेटर है, ठीक है, वर्चुअल डिवाइस है। तो आप इस पर क्रिएट करोगे तो यहाँ पे देखो बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। इसका क्या ना, आप पर्टिकुलर सिंगल सा वीडियो, छोटा सा वीडियो देख लो। इसमें देखो मान लो फोन, आप कौन सी डिवाइस, हम फोन पे ही तो रन करने वाले, तो यहाँ पे फोन मैंने सेलेक्ट कर लिया। कौन सा फोन, मान लो पिक्सल का हमने यूज़ करा, उस पर ऐसे नेक्स्ट करा, नेक्स्ट करोगे एक बार और नेक्स्ट। ये हमारे एंड्रॉयड के अंदर जो वर्जन्स होते हैं सिस्टम के, है ना, जो फ़ोन के अंदर हमारा कौन सा वर्जन आ रहा है उसके हिसाब से कौन सा ओएस वर्जन है उसके बेस पे ये नेक्स्ट करोगे तो ऐसे नेक्स्ट ओवर करोगे, फिनिश करोगे, ये इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से एंड्रॉयड स्टूडियो का एंड्रॉयड एमुलेटर हो जाएगा रन। और इसके जो भी पाथ हैं, जो मैंने आपको बताया था कि जो भी पाथ हैं वो सारे पाथ आपको इंस्टॉल करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे यार इसको आप जब पढ़ोगे ना, इसको पढ़ोगे जब आप, तो सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। अब बात करते हैं एक्स कोड की। तो आपको सबसे पहले तो जाना पड़ेगा एक्स कोड डाउनलोड पे। डाउनलोड आप करोगे तो ये क्या करेगा, आप मैकबुक यूज़ कर रहे हो तो भाई ये बोलेगा कि आप एप्पल स्टोर पे चले जाओ, है ना, जो हमारा ये है यहाँ पे हमारा जो ऐप स्टोर है, तो वहाँ से ऐप स्टोर डाउनलोड करने को बोल देगा, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो डायरेक्टली। एक्स कोड 14 आ रहा है तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। ये कम से कम स्पेस लेगा भाई अराउंड 12 से 14 जी बी इंटरनेट, तो इंटरनेट काफ़ी अच्छा चाहिए होगा आपको, तब ये डाउनलोड कर पाओगे। जैसे आप डाउनलोड करोगे, इन्होंने यहाँ पे स्टेप्स दिए हुए हैं, ठीक है, इन्होंने यहाँ पे स्टेप्स दिए हुए हैं सेटअप करने के, आ, क्या क्या करना है। जैसे यहाँ पे देखो मैं दिखाता हूँ, iOS setup, install Xcode, भाई install कर लिया, install the latest stable version, ठीक है। यहाँ से या तो आप इनके ऐप स्टोर से कर सकते हो जो हमारे सिस्टम में ही होता है, और या फिर वेबसाइट से आके कर सकते हो। Configuring the Xcode command line tools, newly version वगैरह वगैरह। तो यहाँ देखो इस तरीके ये कमांड दी, ये कमांड आपको चलानी है, ठीक है। उसके बाद आपको आ, उसके अंदर जाके इमुलेटर्स को डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। इमुलेटर डाउनलोड करोगे तो सेटअप आईओएस सिमुलेटर, ये सारी चीज़ें हैं, और यहाँ से ये कमांड से हम सिमुलेटर को ऑन कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद ये देखो इन्होंने flutter का प्रोजेक्ट बनाना बताया, तो ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, आप बैठोगे तो सारी चीज़ें हो जाएंगी, ठीक। अब बात करते हैं कि जैसे हमने यहाँ प्रोजेक्ट बना लिया था, ठीक है, वो प्रोजेक्ट जो हमने बनाया था उस प्रोजेक्ट को एक बार हम VS Code के अंदर ओपन कर लेते हैं, ठीक है। VS Code के अंदर ओपन कर लेते हैं। और VS Code का सेटअप कैसे करोगे, VS Code पता है आपको क्या होता है। VS Code हमारी एक IDE है जिसके अंदर हम बहुत सारे मल्टीपल लैंग्वेजेस के अंदर कोड लिख के उनको रन कर सकते हैं। बहुत ही इजी है इसके अंदर इसको ऑपरेट करना, और इसके अंदर बहुत सारे एक्सटेंशंस हैं जिनसे हमें लिखना कोड, कोड की हिंट्स, हेल्प मिल जाती है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो इसलिए VS Code mostly developers use करते हैं। जो भी हमने प्रोजेक्ट बनाया उसको यहाँ पे, यहाँ से हम ओपन फोल्डर में जाके डेस्कटॉप पे जाएंगे और डेस्कटॉप में जाके डेमो flutter नाम का हमने प्रोजेक्ट बनाया था वो ओपन कर लेंगे, ठीक है। तो ये हमारा जो flutter का प्रोजेक्ट बना है उसका स्ट्रक्चर है। इसके अंदर जो फाइल मैन मैन है वो मैं बताता हूँ, फिर इसके बाद इसके बाद जो हमारे वीडियोस आएंगे उनके अंदर हम छोटी छोटी चीज़ें समझेंगे स्टेप बाय स्टेप, तो उसके अंदर सारी चीज़ें मैं क्लियर करूँगा। बट फिलहाल एज ए बिगिनर आपको ज़्यादा आपके सर के ऊपर से नहीं लेके जाना है पहले दिन ही सारी चीज़ें बता के, ठीक है। तो कुछ चीज़ें जान लेते हैं। ये pubspec dot by A M L, ये फाइल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये डिलीट हुई तो प्रोजेक्ट रन नहीं होने का, ठीक है। तो ये हार्ट ऑफ flutter प्रोजेक्ट बोल सकते हैं। इसके अंदर हमारी डिपेंडेंसीज, हमारे वर्जन, हमारे प्रोजेक्ट का नाम, हमारे प्रोजेक्ट की डिटेल, क्या क्या एस डी के वर्जन हमने यूज़ किया वगैरह वगैरह, क्या डिपेंडेंसीज हैं, है ना, ये सारी चीज़ें हम रखते हैं इस वाली फाइल के अंदर। तो ये फाइल हमारे लिए हमारी बॉडी के ह्यूमन हार्ट की तरह है, ठीक है। तो ये ज़रूरी फाइल है, तो इसको डिलीट नहीं करना कभी, ठीक। उसके बाद भी और भी फाइल डिलीट इंपॉर्टेंट हैं, कुछ भी डिलीट नहीं करना, बट ये मेन है हमारे लिए। अब बात करते हैं, जब आप कोई भी कोड लिखोगे, इसके अंदर बहुत सारा कोड करोगे, तो जो पहली फाइल है जो इम्पोर्टेंट है, जिसकी वजह से हमारा flutter का ऐप, अभी हम एक बार आ, मैं आपको रन करके दिखा देता हूँ, फिर मैं समझा देता हूँ। ये फाइल जो हमारी है ना इस प्रोजेक्ट की मेन फाइल है, जहाँ से हमारा flutter app रन होता है पहली बार, ठीक है। एंट्री फाइल बोल सकते हैं इसको, ठीक है। तो रन करने के लिए हम इसको क्या करेंगे, जैसे हमारा यहाँ पे मैं गया कमांड लाइन पे, मैंने अपना पाथ को सेट कर लिया, ठीक है। प्रोजेक्ट के फोल्डर पे जाएंगे, और जाके हमें कमांड क्या चलानी है, flutter रन, ठीक है। अब अगर जो हमारे एमुलेटर्स, जैसे आपने एंड्रॉइड सेटअप करा, आपने आईओएस सेटअप करा, तो जो भी अगर आपने एमुलेटर, जैसे ये आईओएस का एमुलेटर चल रहा है यहाँ पे करेंटली, तो अगर ये चल रहा होगा तो इस पे रन हो जाएगा, अदरवाइज नहीं चल रहा होगा तो ये पूछेगा कि भाई आपको क्रोम पे रन करना है या फिर हमारे जो डेस्कटॉप होता है मैक ओएस है उस पर रन करना है। तो ये देखो flutter रन मैंने कमांड चलाई, ये कमांड चलाई जाती है प्रोजेक्ट को रन करने के लिए, flutter रन, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने देख लिया, इसने देख लिया कि भाई एक एमुलेटर, एक वर्चुअल डिवाइस रन कर रही है, ये जो आपके सामने दिख रही है, तो इसी पे रन कर देते हैं। तो ये देखो इसने यहाँ पे देख लिया आईफोन 13 पे ये रन कर रहा है मेरे इस पे, और यहाँ पे देखो ये एक्स कोड के अंदर मैं बताऊंगा, पहले एक बार रन हो जाए फिर मैं आपको ये स्ट्रक्चर समझाऊंगा कि ये कहाँ से रन हुआ होगा, है ना, ठीक है। तो देखो भाई ये आईओएस का हमारा आईफोन है, तो इसके अंदर मेरा रन हो गया। अब ये देखो इसने बोला था ना यहाँ पे कि ये रन कर रहा है, वो कहाँ से रन कर रहा है, running Xcode build. Xcode build कैसे, जब भी हम कोई भी कोड, जैसे ये हमने इस मेन डॉट डार्ट के अंदर जो कोड लिखा है उस कोड का कन्वर्जन होके अपने अपने प्लेटफॉर्म के लिए कोड बन गया, क्योंकि तभी तो उस प्लेटफॉर्म पर रन होगा। मान लो हमने इस आईफोन पे चलाया तो मैं एक्स कोड वाला कोड चाहिए होगा ना, स्विफ्ट का बैकएंड जो मतलब स्विफ्ट का कोड चाहिए होगा, वो तभी तो चले गए। तो जो स्विफ्ट का कोड कन्वर्ट हुआ है इस डार्ट वाले कोड से या flutter के कोड से जो कन्वर्जन हुआ है स्विफ्ट के कोड में, वो कोड कहाँ मिलेगा आपको, आईओएस के फोल्डर में। इस फोल्डर के अंदर सारा कोड कन्वर्ट होके आ जाएगा। तो ये जो इसने क्या करा, जब हमने flutter रन करके चलाया तो इसे आईओएस पे चलाया, ठीक है, तो इसने ये एक्स कोड वाला जो हमारा बिल्ड है ये वाला, ठीक है, आईओएस वाला, ये वाला चलाया है भाई, ठीक है। अब अगर हम एंड्रॉइड पे चलाते हो तो ये एंड्रॉइड के लिए अलग फोल्डर बना रखा है इसने, ठीक है। लिनक्स आप यूज कर रहे हो तो डेस्कटॉप लिनक्स के लिए चलाना है तो लिनक्स का अलग, देखो मैक ओएस का, मैक ओएस का अलग दे रखा है, वेबसाइट पे चलाना है तो वेब के लिए अलग दे रखा है। इसीलिए इसे मल्टी प्लेटफॉर्म बोलते हैं कि उसने इसने एक कोड लिखते हैं और इस कोड का कन्वर्ट होके सबका अलग अलग प्लेटफॉर्म के लिए कोड इन फोल्डर्स के अंदर जो फाइल्स है उनके अंदर सेव हो जाता है भाई, ठीक है। तो ये फोल्डर हमारे लिए मेन है। अगर मैं एंड्रॉइड का प्रोजेक्ट रन करना है तो इस यहाँ से रन होगा, आईओएस का यहाँ से रन होगा, लिनक्स का यहाँ से, मैक ओएस का यहाँ से और वेब का यहाँ से, विंडोज का यहाँ से, ठीक है भाई। तो ये चीज है, आ, ये हमारी मेन फाइल है। अब इस फाइल का हम थोड़ा सा कोड समझ लेते हैं भाई। देखो जितने भी हम flutter के अंदर स्क्रीन्स बनाते हैं उन सबको हम बोलते हैं विजेट, ठीक है। और जिसमें ये वाला जो कोड है सबसे ऊपर पहली जो लाइन है इंपोर्ट पैकेज डॉट, ये हमेशा परमानेंट रहेगी, आपको यूज करनी करनी तो इसे रट्टा मार लो, ठीक है। दूसरी चीज ये जो फंक्शन है वॉइड मेन, ये वो फंक्शन है कि अगर आप कुछ भी यहाँ पे कोड लिख रहे हो, इतना सारा कोड जो हमने यहाँ लिखा है, ये कोड का रेफरेंस अगर हमने यहाँ पे पास नहीं किया ठीक है, एनी हाउ हमने पास नहीं किया तो ये कोड चलने का नहीं है, क्योंकि जो कोड इसके अंदर होता है या इसके अंदर कॉल किया होता है इस वॉइड मेन के अंदर वही चलता है, क्योंकि ये सिमिलर किसके है, जावा के, और जावा के अंदर आपको पता है जो मेन फंक्शन होता है उस मेन फंक्शन के अंदर अगर आपने कोई चीज कॉल करी है या कोई भी फंक्शन कॉल करा तभी वो फंक्शन चलेगा, अदरवाइज वो पड़ा रहेगा फालतू वेस्टेड, ठीक है। सेम चीज है, अगर ये माई ऐप मैंने यहाँ बनाया है तो मैंने यहाँ पे कॉल किया, अगर मैं यहाँ कॉल नहीं करता ना भाई, ठीक है, तो ये चलता ही नहीं है, पड़ा रहने से कुछ भी मतलब नहीं है। मतलब समझ रहे हो, अगर मैं यहाँ से हटा दूँ ना तो इस माई ऐप का कोई मतलब नहीं है, ऐसे ही पड़ा रहेगा, ये कभी रन नहीं होगा। तो हमें क्या क्या चीज़ें रन करनी, रट्टा मारनी पड़ेगी भाई ये, ठीक है, और यहाँ से लेके यहाँ तक ये कोड जो है ना ये तो हम चेंज करते रहेंगे अपनी अपनी डिजाइन के हिसाब से, पर ये जो है ना इतना कोड हमें रट्टा मारना ही है हमेशा। कोई भी नई फाइल बनाओगे डार्ट की, जैसे मान लो मैं यहाँ पे गया, मैंने लिव के अंदर एक और नई फाइल बना ली माई ऐप डॉट डार्ट, ठीक है, तो हमें ये वाला कोड भैया सीधा उठा के ऐसे कॉपी करना है, पेस्ट कर देना है, ठीक है, इस तरीके से करना है। और यहाँ पे मान लो यहाँ पे माई ऐप मैंने डाल दिया, और ये माई ऐप नहीं डालेंगे यहाँ पे हम जो भी डालेंगे, पर यहाँ पे हमें इसको जब हम लिंक करेंगे ना तो इस मेन वाले फोल्डर के अंदर ही, मेन वाले फंक्शन के अंदर ही लिंक करना पड़ेगा कि ये सारी क्लासेस को चाहे आप कहीं भी बना लो रन करने के लिए, समझ रहे हो भाई। तो मेन चीज क्या है कि हमें कुछ भी हमें करना हो, ये मेन फंक्शन हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसके बिना कुछ नहीं होने का, तो ये इंपॉर्टेंट है। अब इसके अंदर हम क्या क्या चीजें करेंगे इसको डिटेल में समझेंगे। अभी आप ज्यादा कंफ्यूज मत हो, ज्यादा दिमाग पे जोर भी नहीं डालना कि यार क्या चीज है ये, क्योंकि आगे हम इसके ऊपर पचासों वीडियो देखने वाले हैं, पचास सौ जितने वीडियो डालेंगे, जितने हमने रिएक्ट नेटिव के अंदर डाले उतने वीडियोस flutter के अंदर भी आएंगे, हर छोटी छोटी चीज हम बनाना सीखेंगे, ठीक है। तो अभी इस पे ज्यादा जोर नहीं डालना, ये समझ लो कि ये डिफॉल्ट हमारा कोड है जो फिलहाल अभी यहाँ रन हो रहा है, ठीक है। तो इस वाले जो हमारा ये है इसको तो कोई, इसकी कोई जरूरत नहीं है फिलहाल, ठीक है। तो ये भैया इस तरीके से आप रन कर सकते हो। मान लो यहाँ पे हमें, यहाँ मैंने आईफोन थर्टीन है, मान लो मैं क्रोम पे रन करना चाहता हूँ, ठीक है, क्रोम पे रन करना चाहता हूँ, तो अब मैं फिर से ये मैंने इसको बंद कर दिया और मैंने flutter रन वाली कमांड चलाई, आईफोन थर्टीन पे चल रहा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ से चलाऊंगा, मेरा ये सेटअप यहाँ नहीं है, तो मैं मान लो अभी मैं यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया, मैं यहाँ से रन टास्क, ठीक है, और रन टास्क में flutter पे गया, flutter आईओएस या फिर मैक ओएस मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ से रन कर सकता हूँ, VS Code से भी रन कर सकते हैं, तरीके हैं, बस थोड़ा सा आपको आ, वो थोड़ी सी आदत होने में थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। यहाँ से मुझे पाथ सेट करना पड़ेगा। जैसे मान लो मैं यहाँ गया सी डी और मैंने यहाँ पे यहाँ पे अपना जो बेस प्रोफाइल करते हैं वो यहाँ से भी कर सकता हूँ मैं, source dot base profile C D desktop C D demo flutter, और यहाँ उसके बाद क्या कर सकते हैं, flutter रन, ठीक है। अभी थर्टीन मेरा ऑन है, मैं इसको बंद कर दूं और मैं दोबारा से कमांड चलाता हूँ, ठीक है। अब किस पे चलेगा, जो भी यहाँ पे अवेलेबल डिवाइसेस हैं, यहाँ देखो पूछ रहा है आप मैक ओएस पे चलाना मतलब डेस्कटॉप या फिर क्रोम पे चलाना। तो मान लो अगर मैंने वन क्लिक कर दिया तो ये मेरा जो सिस्टम है ना यहाँ का, जो मेरा मैक ओएस का जो डेस्कटॉप वाला ऐप बनता है उस पर रन कर देगा। देखो कैसे रन करेगा, ना तो वो वेबसाइट होगी ना वो मोबाइल ऐप होगा, है ना, वो डेस्कटॉप वाला ऐप होगा। जैसे हम ये एप्लीकेशंस खोले हुए हैं सारे, ये जो ऐसे एप्लीकेशन खोले हुए हैं ना, वैसे ही वो रन होगा। देखो ये सेम तरीके से है ना, सेम तरीके से ऐसे ही है ऐसे ही है, ठीक है। अब मान लो दोबारा से मैंने फिर इसको कैंसिल करा, कैंसिल कर दिया, मैं दोबारा से फिर रन करता हूँ, फिर से पूछेगा ये किस पे रन करना भाई तुम्हें, ठीक है। मैं टू पे दबाता हूँ, अब ये क्या करेगा, मेरा क्रोम पे रन करेगा, मतलब मेरा गूगल पे जाके रन करेगा, ठीक है। एक बार रन होने देते हैं, वेटिंग तो फॉर कनेक्शन फ्रॉम, देखो यहाँ पे गूगल पे जाके एक अलग नया टैब में जाके इसने रन कर दिया भाई, ठीक है। तो मैंने आपको मोबाइल पे चला के दिखा दिया, आईओएस पे, मैक ओएस पे हमारा डेस्कटॉप वाला चला के दिखा दिया मैंने, देखो यहाँ पे क्रोम क्रोम पे भी दिखा दिया, और ये फुल्ली रिस्पॉन्सिव है अभी फिलहाल, ठीक है। तो भाई सारी चीज़ों चला के दिखा दिया। अब बाकी चीज़ें जो है ना, बजट्स वगैरह वगैरह सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। क्योंकि ये मेरा एक से इंट्रो वीडियो भी था और थोड़ा सा मैंने सेटअप भी बता दिया। अब हम स्टार्ट करेंगे अगले वीडियो से इसकी सारी चीज़ों को, सारी चीज़ें देखेंगे, आपको टेंशन नहीं है। एक ऐप को बनाने के लिए जो भी चीज़ें हमें चाहिए होती है ना, वो सारी चीज़ें हम सीखेंगे, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो और बेल आइकन दबा देना, क्योंकि मेरी flutter की सीरीज के नोटिफिकेशन आपके पास आते रहेंगे, आते रहेंगे, आते रहेंगे, जब तक आप सीख ना जाओ सारी चीज़ें, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो लाइक ज़रूर करना मेरी मोटिवेशन के लिए, ठीक है। तो मिलते हैं इस सीरीज़ के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।